हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम लोग करेंगे इम्पॉर्टेंट जो स्टेट्स हैं और जो कैपिटल्स हैं आप लोगों के सिलेबस में, फिर वो स्टॉक असिस्टेंट हो, Veterinary Pharmacist या Wildlife Guard, हर एक पेपर में स्टेट्स एंड कैपिटल करके एक टॉपिक मेंशन है, क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं। आज हम लोग इस लेक्चर के बाद मैं गारंटी दे सकता हूं कि जितनी भी स्टेट्स हैं वो सब साथ ही साथ उनकी कैपिटल्स आपको इस लेक्चर के बाद याद होंगी और आपको टिप्स पे होंगी। आज हम इसको ट्रिक्स के साथ करेंगे, तो जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत जल्द मैं आपको एक पेपर को जो आपका सिलेबस है वो डिस्कस करेंगे यहाँ पे, लेकिन अगर आप इस चैनल पे नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो उसको लाइक जरूर कर देना। साथ ही साथ जो आपके एग्जाम नेक्स्ट मंथ रखे गए हैं, stock assistant, Veterinary Pharmacist, Wildlife Guard और बाकी सब, इसके लिए आपको बता दें प्रॉपर कोर्स यहाँ पे चल रहा है। जो हमारा TRIPLE S का फर्स्ट एस है जिसे हम स्टडी प्लान कहते हैं वो हमारा खत्म हो जाएगा 20 अप्रैल तक। उसके बाद हम लोग काम करेंगे हमारे सेकंड एस के ऊपर, यानी कि आपको एमसीक्यूज लेक्चर मिलेंगे और उसके साथ साथ आपको मिलेंगे मॉक टेस्ट इसी कोर्स के बीच में इंक्लूडेड, ताकि आप लोग अपने आप को इवेल्युएट कर सकेंगे आप किस पोजीशन पे भी जा रहे हैं। तो अभी के लिए ये, और साथ ही साथ जो Junior Assistant की वैकेंसीज कहा जा रहा है कि आएंगी, उसके लिए भी एक कोर्स आपको हमारी ऐप पर मिल जाएगा। आप लोग चाहें तो ये हमारी TRIPLE S की आपको ले सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को बिना ज्यादा टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जो एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं। बहुत बार ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा गया है, इंडिया कौन से नंबर पे आती है as a largest country in the world. तो देखो एरिया वाइज इंडिया का रैंक है सेवेंथ, और अगर हम बात करें पॉपुलेशन के हिसाब से तो इंडिया का रैंक है सेकंड। अगर इंडिया का रैंक सेकंड है तो फर्स्ट पे कौन है, तो फर्स्ट पे है आपकी चाइना। ठीक है, अगर हम इंडियन स्टेट्स और कैपिटल्स की बात करें तो आज की डेट में ऑफिशियली हमें जाना जाता है as the Republic of India, और यहाँ पे पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। ये सब चीज़ें हम लोगों ने आपको पढ़ाई है, आपको पॉलिटी के लेक्चर्स में पूरा डिटेल में मिल जाएगा ऐसा क्यों कहा जाता है, ये, ये सब चीज़ें क्या है। लेकिन एक क्वेश्चन जो सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग है आज की डेट में बच्चों से पूछा जाए तो बच्चे गलत करके आएंगे। अगर पूछा जाए टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स कितनी है, देखो पहले उनतीस थी, अब लोगों को पता है जम्मू और कश्मीर को यूटी बना दिया गया है, तो बहुत सारे बच्चों आंसर यहाँ पे ये सही करते हैं। लेकिन अगर पूछा जाए कि आज की डेट में इंडिया में टोटल यूटी कितनी है, तो बच्चे पहले सोचते थे कि पहले आठ थे, लेकिन अब जम्मू कश्मीर और लद्दाख बन गया है, अब पहले सात थे, अब दो ऐड हो गई हैं तो ये नौ हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। दमन एंड दीव और दादरा नगर हवेली को मर्ज कर दिया गया है, तो ये आज की डेट में टोटल नंबर ऑफ यूटी हमारी आठ ही है। ये पहला पॉइंट इस टॉपिक पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और जिसपे क्वेश्चन बन सकता है। आठ यूनियन टेरिटरीज हैं, नो नहीं है, इसको याद रखना, पेपर में गलती होने के चांसेस हैं। टोटल स्टेट्स कितनी है, टोटल स्टेट्स हैं हमारी अट्ठाईस। टोटल अगर हम बात करें यूटी कितनी है तो टोटल यूटी है हमारी आठ। इसमें गलती नहीं होनी चाहिए, बहुत बेसिक है और बहुत हद तक इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी अब हम बात करेंगे वो अट्ठाईस स्टेट्स क्या है और उनकी कैपिटल्स क्या है, उसके बाद हम लोग इसको करेंगे ट्रिक के साथ याद। अभी के लिए आप लोग बस इसको यहाँ पे एक बार देख लीजिए ताकि आपको याद हो जाए।
सबसे पहली स्टेट कौन सी है हमारी? आंध्र प्रदेश, जिसकी कैपिटल है अमरावती। अरुणाचल प्रदेश की है ईटानगर, असम की है दिसपुर, बिहार की है पटना, छत्तीसगढ़ की है रायपुर, गोवा की पनाजी, गुजरात की गांधीनगर, हरियाणा की चंडीगढ़, हिमाचल प्रदेश शिमला, झारखंड की रांची। अब देखो, ऐसा नहीं है कि मैं इस लेक्चर में आपको इसी तरीके से डिक्टेट कर दूंगा, अभी हम लोग इसको पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। आपको मैं एक एक को याद करने की ट्रिक बताऊंगा। अभी के लिए बस एक ओवरव्यू दे रहा हूं ताकि जब मैं आपसे पूछूं तो आपको याद रहे। आंध्र प्रदेश की अमरावती है, अरुणाचल प्रदेश की है ईटानगर, असम की है यहाँ पे दिसपुर, बिहार पटना, छत्तीसगढ़ रायपुर, गोवा पनाजी, गुजरात गांधीनगर, हरियाणा चंडीगढ़, हिमाचल प्रदेश शिमला, झारखंड रांची। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट आपके सामने है कर्नाटका की है बेंगलुरु, केरला की तिरुवनंतपुरम, मध्य प्रदेश की भोपाल, महाराष्ट्र की मुंबई, मणिपुर इम्फाल, मेघालय शिलोंग, मिजोरम ऐवाल ऐजवाल, नागालैंड कोहिमा, और यहाँ पे आ जाते हैं बाकियों पे। पंजाब की भी चंडीगढ़ है, राजस्थान की जयपुर, सिक्किम गैंगटॉक, तमिलनाडु चेन्नई, तेलंगाना हैदराबाद, त्रिपुरा अगरतला, उत्तर प्रदेश लखनऊ, उत्तराखंड देहरादून और गैरसैंण। सबसे पहले तो इसको आप लोग मार्क कर लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब रीजन क्या है, जल्दी जल्दी मैंने यहाँ पे आपको चीजें अभी सिर्फ रीड करवाई हैं, कैपिटल्स के बारे में बताया है। यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों, तो देखो ये जो गैरसैंण है समर कैपिटल, ये भी रिसेंटली लास्ट ईयर 2021 में ऐड की गई है, तो ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे पहले उत्तराखंड की कैपिटल थी देहरादून, लेकिन रिसेंटली जो ऐड की गई है वो है गैरसैंण। तो पेपर में दोनों तरीके से पूछा जा सकता है, करंट अफेयर की फॉर्म में भी आ सकता है और आपसे डायरेक्ट भी पूछा जा सकता है। तो सबसे पहली चीज जो याद रखनी है वो है उत्तराखंड की कैपिटल, वो है आपकी गैरसैंण, और वेस्ट बंगाल के आगे कोलकाता। सबसे ज्यादा अगर अगर हम बात करें पेपर में कंफ्यूजन कौन सी चीज है जो क्रिएट करती है, तो वो है यहाँ पे हमारी सेवन सिस्टर्स। वहां से क्वेश्चन जब बनता है बच्चे कंफ्यूज होते हैं। अब हम इसको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे। अब यहाँ पे हम बात करेंगे थोड़ा सा इंडियन यूनियन टेरिटरीज के ऊपर। अब इंडियन यूनियन टेरिटरीज मैंने आपको बता दी कितनी है, आठ है। कौन कौन सी है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, दिल्ली, चंडीगढ़, दादरा नगर हवेली एंड दमन दीव। ये एक ही है, इसे मर्ज कर दिया गया है। याद रखना पेपर में ये भी पूछा जा सकता है कि किसको मर्ज कर दिया गया। कैपिटल्स तो बात की बात है, पहले ये चीजें पता होनी चाहिए। इसके बाद यहाँ पे आपको दिखेगा लक्षद्वीप, पुडुचेरी, अंडमान निकोबार आइलैंड। ठीक है, यहाँ पे अब हम बात करते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, यूनियन टेरिटरीज दो बनाई गई है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। कब बनाई गई थी ये भी डेट भी याद रखना, 5 अगस्त 2020 को ये बनाई गई थी, जिसकी वजह से ये टोटल हो गई है 8। ठीक है, ये पहला पॉइंट याद रखना, जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है इस पे तो क्वेश्चंस बनते ही हैं, लेकिन ये चीज याद रखना कि टोटल कितनी है, तो टोटल 8 यूनियन टेरिटरीज हैं। बार बार रिपीट कर रहा हूं क्योंकि ये क्वेश्चन पेपर में आ सकता है। नेक्स्ट पे आते हैं, अब यहाँ पे एक बार नजर डाल देते हैं यूनियन टेरिटरीज की कैपिटल के ऊपर। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड की कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर, चंडीगढ़ की कैपिटल है चंडीगढ़ खुद, दादरा नगर हवेली की कैपिटल क्या है और दमन दीव की यह है दमन, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको भी मार्क करना। क्यों, रीजन क्या है मैंने आपको भी बता दिया है यहाँ पे। रीजन यही है क्योंकि न्यूज में ये दोनों थी, उत्तराखंड भी थी, उत्तराखंड की दो थी जिस दो बनाई है, यहाँ पे दो यूटीज को मर्ज कर दिया गया है, दादरा नगर हवेली और दमन दीव को मर्ज कर दिया, लेकिन कैपिटल याद रखना वो है दमन। दिल्ली की कैपिटल है न्यू दिल्ली, जम्मू कश्मीर की कैपिटल भी याद रखना, ये तो आपको याद ही होगी। दो कैपिटल है, समर कैपिटल है श्रीनगर और विंटर कैपिटल है आपकी जम्मू। लक्षद्वीप की कैपिटल पेपर में दो से तीन बार पूछी गई है, तो ये याद रखना। लक्षद्वीप अब इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि लक्षद्वीप हमारी है स्मॉलेस्ट यूटी, ये पॉइंट भी याद रखना। स्टेट एंड कैपिटल अगर लिखा है, जरूरी नहीं है कि आपको स्टेट की कैपिटल ही पेपर में पूछी जाएगी, आपको स्टेट के रिलेटेड इस तरीके से चीजें, इस तरीके के फैक्ट भी पूछे जा सकते हैं। अभी इस लेक्चर में मैं आपको बस ओवरव्यू दे रहा हूं, सही लेक्चर अभी आपका शुरू होना बाकी है। पुडुचेरी की कैपिटल है आपकी पौंडीचेरी, लद्दाख की कैपिटल है आपकी लेह। तो यहां तक ये चीजें हो गई क्लियर। अब आ जाओ यहाँ पे, अब आ जाओ मैप के ऊपर। अब आपको सारी चीजें मैं यहाँ पे पढ़ाऊंगा, सारी चीजें हम ट्रिक के अकॉर्डिंग करना शुरू करेंगे। सबसे पहली चीज मैंने आपको बताया जम्मू कश्मीर की जो कैपिटल है वो क्या है, जम्मू कश्मीर की कैपिटल क्या है, जम्मू कश्मीर की कैपिटल है श्रीनगर और आपकी जम्मू। ये दो हम लोगों ने करी है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, आप लोगों को याद होगा। लद्दाख की कैपिटल क्या है, लद्दाख की कैपिटल है यहाँ पे लेह। यहां तक चीजें क्लियर है, बहुत खूब। अब आ जाओ नीचे। अब हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है, देखो अगर आपको याद रखना है, अगर आप लोग बहुत देर से क्लासेस पढ़ रहे हो तो आपको ये याद रखना आसान होगा, लेकिन ट्रिक्स मैं यहाँ पे आपको साथ साथ में लिखते चलूंगा ताकि आपको याद हो जाएगा। अब देखो हिमाचल प्रदेश की अगर मैं बात करूं, मैं आपको ट्रिक यहां पे आप साथ साथ सबकी लिखाऊंगा ताकि आपको चीजें याद हो जाए। अब देखो अगर हम किसी मेल मेंबर को रिप्रेजेंट करते हैं ही के साथ, या फिर क्या यूज करते हैं हम उसके साथ, हिम। वहीं अगर हम लोग अगर किसी फीमेल को करेंगे उसके साथ क्या यूज करते हैं, उसके साथ हम लोग यूज करते हैं शी। तो याद रखना यहाँ पे अगर कभी पेपर में भूल जाओ, वैसे बहुत बेसिक है, नॉर्थ इंडिया की कैपिटल आमतौर पे अगर मैं बात करूं हम लोगों को याद होती है, हम भूलेंगे नहीं, बट ट्रिक मैं आपको साथ साथ बता रहा हूं कि अगर वर्स्ट केस में कभी भूल गए तो याद रहेगा। मेल को रिप्रेजेंट करते हैं हिम के साथ, फीमेल को करते हैं शी के साथ। तो हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है यहाँ पे शिमला। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। जम्मू कश्मीर के जो सबसे पास है पंजाब और हमारा हरियाणा, इन दोनों की कैपिटल क्या है, इन दोनों की कैपिटल है चंडीगढ़। याद करने की ट्रिक की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे ये पूछा जा सकता है कि बताओ कौन सी ऐसी दो स्टेट्स हैं जिनकी कैपिटल जो है वो सेम है। अगर आपसे पेपर में ये पूछा गया तो याद रखना हरियाणा की भी कैपिटल चंडीगढ़ है, पंजाब की भी कैपिटल चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ यूटी की भी कैपिटल चंडीगढ़ है। तीनों पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, याद रखना। नेक्स्ट पे चलते हैं, दिल्ली की कैपिटल है न्यू दिल्ली, बहुत बेसिक है, डिफिकल्ट नहीं है। उत्तराखंड की बात करें, उत्तराखंड मैंने आपको अभी बता दिया, उत्तराखंड की कैपिटल मैंने आपको बताया, इंपॉर्टेंट देहरादून नहीं है।
उत्तराखंड की कैपिटल अगर पूछा जाए देहरादून भी है, लेकिन जो भी रिसेंटली बनाई गई है वो ज्यादातर आने के चांसेस है। वो क्या नाम है उसका? उसका नाम है गैरसैंण। बहुत इंपॉर्टेंट है डायरेक्ट पेपर में आने के लिए, क्योंकि सिंगल पेपर है, ये पूछा जा सकता है। अगर स्टेट कैपिटल्स पे आएगा ये आएगा, नहीं तो आपको सेवन सिस्टर पे पूछा जाएगा। नेक्स्ट पे आ जाओ यहाँ पे। अब यहाँ पे ट्रिक क्या है राजस्थान की, जयपुर क्या है? देखो राजस्थान की अगर मैं आपको ट्रिक बताऊं, राजस्थान, ठीक है, राजस्थान में क्या देखने को मिलते हैं आपको? राजस्थान में देखने को मिलते हैं राजा। राजा की क्या होती है हमेशा? राजा की होती है जय जयकार, ठीक है, ये चीज याद रखना। राजस्थान में क्या यहाँ पे पता चला? राजा, राजा की हमेशा क्या होती है? जय जयकार। कैपिटल क्या है यहाँ पे? जयपुर। I hope यहां तक चीजें क्लियर है। ट्रिक बहुत बेसिक है, आप लोग एक बार याद लेक्चर देख, देख के जाओगे आपको कभी रिवाइज करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, इसकी गारंटी मैं दे देता हूं। राजस्थान की कैपिटल है हमारी यहाँ पे जयपुर। नेक्स्ट पे आते हैं यहाँ पे उत्तर प्रदेश पे। उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें कैपिटल की, उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? तो उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ। अब लखनऊ क्यों इंपॉर्टेंट है? अब देखो कई बार क्या होता है, जरूरी नहीं है हम हर एक चीज की ट्रिक बनाएं। कई बार क्या होता है, जो हम लोग करंट अफेयर्स पढ़ते हैं या जो हम लोग करंट इवेंट्स पढ़ते हैं, वो चीजों से भी चीजें याद रखी जा सकती है। जैसे लखनऊ क्यों है यहाँ पे इंपॉर्टेंट, हमारे जो राजनाथ सिंह है, राजनाथ सिंह कौन है इस समय? राजनाथ सिंह है हमारे डिफेंस मिनिस्टर, ठीक है। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है? इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है लखनऊ। कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में कौन जीता अभी रिसेंटली वापस इलेक्शन? बीजेपी। तो यहाँ पे ट्रिक से याद करो, या फिर लखनऊ आपको पता है नवाबों का शहर है, ये भी कहा जाता है। जिस तरीके से याद रखना चाहते हो आप लोग रख सकते हो, जरूरी नहीं है हम हर एक ट्रिक को जैसे राजा की जय जयकार इस तरीके से जरूरी नहीं है हर एक को बनाए, कुछ हमें करंट इवेंट्स के साथ भी याद रखना है। जैसे राजनाथ सिंह मैंने आपको बताया क्या है हमारे डिफेंस मिनिस्टर, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है लखनऊ। इतना याद रखोगे तो ये चीजें अपने आप हो जाएंगी, स्ट्राइक कर जाएगी पेपर में। करंट अफेयर से याद करोगे तो बहुत ज्यादा अच्छा होगा। नेक्स्ट पे चलते हैं हम लोग यहाँ पे। अब देखो गुजरात की अगर मैं बात करूं, गुजरात की अगर यहाँ पे बात की जाए तो आपको पता है महात्मा गांधी कहाँ से थे? महात्मा गांधी थे हमारे गुजरात से, ठीक है। और यहाँ पे चीजें ट्रिक नहीं है ये, और महात्मा गांधी के नाम पे ही गांधीनगर जो है आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको। गांधीनगर कहाँ पे है? गुजरात में। बेसिक है, डिफिकल्ट नहीं है, इजी है, याद रखेगा, मैं मान के चलता हूँ। नेक्स्ट पे आ जाओ मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल। अब आपके लिए होमवर्क क्या है, आपको एक ट्रिक कमेंट बॉक्स में लिख के बतानी है, जिससे आप लोग बताएंगे कि आपने कैसे इसको याद रखा।
मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल। आपको बताना है कैसे, देखो मध्य प्रदेश की एक और जगह है, वो यहाँ पे मैं डिस्कस नहीं करूंगा, कंफ्यूज हो जाओगे पेपर में। इंदौर है बेसिकली, लगातार पांच बार क्लीनेस्ट सिटी का अवार्ड जीता है उसने, लेकिन भोपाल हमेशा सेकंड या थर्ड पोजीशन पे ही जाता है, तो ये चीज को भी याद रखना आप लोग। भोपाल लेकिन मध्य प्रदेश की कैपिटल है। नेक्स्ट पे आ जाओ, यहाँ पे दमन दीव दादरा नगर हवेली की बात कही जाए, मैंने अभी आपको बताया दादरा नगर हवेली और दमन एंड दीव की कैपिटल क्या है, दमन है, नाम में ही है। यहाँ पे ऑप्शंस में कंफ्यूज करने के लिए आपको दादरा, दमन दीव लिख के दिया जा सकता है, बट याद रखना दमन जो है वो ही इसकी कैपिटल है। महाराष्ट्र की कैपिटल, अब देखो महाराष्ट्र की कैपिटल मुंबई है, सबको पता है, नहीं भी लेक्चर अटेंड करोगे तब भी इसका आंसर कर लोगे। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए इंडिया की फाइनेंशियल कैपिटल क्या है, तो इसको याद रखना इंडिया की फाइनेंशियल कैपिटल भी है मुंबई। अगर पेपर में इस तरीके का क्वेश्चन बना तो आप लोग इसका आंसर जरूर कर दोगे। फाइनेंशियल कैपिटल क्या है, फाइनेंशियल कैपिटल है मुंबई, बहुत इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट याद रखना। नेक्स्ट पे चलते हैं अब हम लोग। अब देखो यहाँ पे दो जगह आपको देखने को मिलेगी, पहली आती है यहाँ पे गोवा। गोवा की अगर मैं बात करूं तो गोवा की कैपिटल क्या है, गोवा की कैपिटल है यहाँ पे पानाजी, ठीक है। इसको याद रखने की ट्रिक क्या है, गोवा को आप लोग मान के चल सकते हैं कि गांव है, गांव के लोग क्या खाते हैं, पान। एक सिंपल सी ट्रिक है याद रखने के लिए। गोवा की ट्रिक हो गई आपकी, गांव में लोग पान खाते हैं, गांव में लोग, मैं इसको थोड़ा यहां लिख देता हूं ताकि क्लियर रहे, गांव में लोग पान खाते हैं, सिंपल है यहाँ पे, तो आप लोग इसको खुद कर सकते हैं। गांव से आपका आ जाएगा गोवा और पान से आ जाएगा आपका पानाजी। नेक्स्ट पे आ जाओ, कर्नाटका की कैपिटल क्या है, कर्नाटका की कैपिटल है बेंगलुरु। इसमें कुछ भी ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, आप लोगों के सामने है, बहुत बेसिक है, इसको आप लोग याद रख सकते हैं क्योंकि ये जो कर्नाटका है, जैसे केरला है, केरला की तिरुवनंतपुरम है, तमिलनाडु की है आपकी क्या, तमिलनाडु की है चेन्नई। अब देखो यहाँ पे एक और ट्रिक अगर मैं तमिलनाडु की आपको बताऊं तो बहुत एक थोड़ी सी फनी ही है। अब देखो अगर किसी को मिलना हो आज की डेट में, अगर मैं इसको इस तरीके से लिखूं तमिलनाडु, तमिलनाडु, अगर यहाँ पे आज की अगर मैं आपको बताऊं, मान लो कोई लड़का है लड़की, अगर किसी को मिलना हो तो आज की डेट में जिस तरीके से लोगों के रिश्तेदार हैं तो उनको चैन से मिलने में बहुत प्रॉब्लम होगी। तो याद रखने की ट्रिक है, पेपर में स्ट्राइक कर जाएगी तो बहुत अच्छी बात है, वैसे ये इतनी इंपॉर्टेंट है कि आप भूल नहीं पाओगे। आ, तो यहाँ पे मैंने एक बता दिया है सिंपल सी ट्रिक। दूसरी ट्रिक क्या है, मान लीजिए सीएसके आप लोगों ने देखा है, चेन्नई सुपर किंग जिसका नाम है, ये आप लोग कर सकते हैं, धोनी रिटायरमेंट के बाद तमिलनाडु में सेटल हो गए। किसी भी तरीके से इसको याद कर सकते हो। मैक्सिमम बच्चों को अगर कंफ्यूजन होती है वो कर्नाटक और बेंगलुरु में होती है या फिर तमिलनाडु चेन्नई में होती है। तो इसमें अगर एक भी याद रह गई, जैसे तमिलनाडु मैंने आपको सिखाया, अगर आपको ये ट्रिक याद होगी तो आप लोग इसको आंसर कर लोगे। नेक्स्ट पे आते हैं आंध्र प्रदेश पे। आंध्र प्रदेश पे एक और चीज इंपॉर्टेंट है, फिलहाल अभी के लिए याद रखना, आंध्र प्रदेश की कैपिटल है अमरावती। बच्चे कंफ्यूज करते हैं हैदराबाद के साथ। हैदराबाद थी कब तक? जब तेलंगाना किसका पार्ट था, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश एक ही था, ठीक है। जब ये एक ही था, आपको पता है तेलंगाना अलग हुआ है आंध्र प्रदेश से, तो जो हैदराबाद है वो यहाँ चल गया। अब देखो तेलंगाना की बात हुई है तो एक और करंट इवेंट मैं आपको बता दूं, अपने जो मेन हमारा जो जोन है उससे हम अलग नहीं हो सकते। देखो तेलंगाना की एक साइट है थर्टी नाइन्थ यूनेस्को हेरिटेज साइट में आई है, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है रामप्पा टेम्पल, ठीक है। ये कहाँ पे देखने को मिलती है? ये देखने को मिलती है। टोटल यूनेस्को की कितनी हेरिटेज साइट्स हैं? तो टोटल है हमारी चालीस। फोर्टियथ कहाँ पे है? फोर्टियथ है गुजरात में, जिसका नाम क्या है? धोलावीरा। तो ये भी याद रखना। नेक्स्ट पे आ जाओ, यहाँ पे अभी तक जो हम चल रहे हैं, आंध्र प्रदेश की कैपिटल को कंफ्यूज मत करना, पेपर में अगर पूछा जाएगा तो इसको याद रखना। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? आंध्र प्रदेश की कैपिटल है अमरावती, और जो तेलंगाना की कैपिटल है वो है हैदराबाद। अब थोड़ा सा और ऊपर चलते हैं, ओडिशा की अगर हम बात करें तो ओडिशा में है भुवनेश्वर। अब देखो भुवनेश्वर क्या है, आप लोगों ने अगर क्रिकेट देखा होगा तो आपको एक स्ट्राइक कर जाएगी चीजें। भुवनेश्वर कुमार अगले आईपीएल में ओडिशा की टीम से खेलेंगे, लेकिन ओडिशा जो है वो क्रिकेट नहीं खेलती, वो क्या खेलती है? वो खेलती है हॉकी। तो और अब ये आप लोग मान के चल सकते हैं कि आपके जो भुवनेश्वर कुमार हैं उन्होंने हॉकी छोड़, उन्होंने क्रिकेट छोड़ के अब शुरू कर दिया है हॉकी। क्यों? अब देखो यहाँ पे फिर से करंट अफेयर से याद रखना होगा, क्योंकि जो टोक्यो ओलंपिक्स में टीम गई थी हमारी मेन टीम और वुमेन टीम, उनके स्पॉन्सर कौन थे? उनके स्पॉन्सर थी आपकी ओडिशा गवर्नमेंट। ये ट्रिक नहीं है, ये फैक्ट है। तो ओलंपिक में मेन टीम ने जीता था ब्रॉन्ज मेडल, ठीक है। तो इसको देख के भुवनेश्वर कुमार ने कहा कि मैं अब क्रिकेट की जगह हॉकी खेलूंगा और ओडिशा से खेलूंगा। Simple trick. और एक और चीज हॉकी की अगर मैं बात करूं तो जो हॉकी का वर्ल्ड कप होगा वो भी आपका ओडिशा में ही खेला जाएगा। तो अगर फैक्ट्स के साथ चीजें याद करोगे तो कल को अगर करंट अफेयर से क्वेश्चन बन गया तो वो भी आंसर कर देना, नहीं बना तो भी आप इसका आंसर कर सकते हो। नेक्स्ट पे आते हैं छत्तीसगढ़ की अगर मैं बात करूं, छत्तीसगढ़ की अगर मैं बात करूं तो इसकी कैपिटल है रायपुर। इसकी ट्रिक क्या है मैं आपको बता देता हूं। देखो आज की डेट में आप लोग किसी एक से एक राय मांगो आपको छत्तीस मिल जाएंगी। ये आज की डेट की है, अगर आप लोग किसी से एक भी राय मांगते हो आपको छत्तीस मिल जाएंगी, यानी कि छत्तीसगढ़ और कैपिटल क्या हो गई आपकी? कैपिटल हो गई आपकी रायपुर। सिंपल। छत्तीसगढ़ में अगर आप लोग किसी, या फिर सिंपल ट्रिक, एक से भी अगर आप लोग कोई राय मांगोगे आपको कितनी मिल जाएंगी? आपको छत्तीस मिल जाएंगी। सिंपल है ट्रिक, याद करना डिफिकल्ट नहीं है। बात करते हैं नेक्स्ट पे, बिहार, पटना। अब देखो इसकी ट्रिक भी थोड़ी सी फनी है तो ध्यान रखना। बिहार को अगर आप लोग मान लीजिए बिहार, यानी कि जिसको हम लोग ब्याह भी कहते हैं डोगरी में, या फिर बिहार जो शादी हो गई, अगर आपको किसी से ब्याह करना है तो आपको उसको पहले पटाना पड़ेगा, जो कि बच्चे देख के भी काफी खुश हो जाएंगे इस वर्ड को। अगर आपको किसी से बिहार करना है, बिहार करना है तो आपको उसको पटाना पड़ेगा, यानी कि बिहार की कैपिटल क्या है? बिहार की कैपिटल है आपकी पटना। झारखंड की बात करें तो झारखंड की कैपिटल है रांची। ये बहुत बेसिक है क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी यहाँ से बिलोंग करते हैं। महेंद्र सिंह धोनी रांची से हैं, यानी कि झारखंड से है। और यहाँ पे चीज याद रखना, आ, ये पेपर में आ सकता है, आ, पूछा जा सकता है, जो बहुत बार आपसे पूछा जाता है वो है ये स्टेट्स जो आप यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, जो हम यहाँ पे जाएंगे। लेकिन उससे पहले एक बीच में आती है वेस्ट बंगाल, कोलकाता। पहली मेट्रो हमारी यहाँ से चली है, थोड़ा सा अगर मैं आपको बता दूं तो ये। बाकी तो हम लोगों ने कर दी है कवर, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका सबको हमने कवर कर दिया है, कोई यहाँ पे रहा नहीं है। अब हम चलते हैं उस पे जिस पे ज्यादातर आप क्वेश्चंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो याद करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको आसानी से जो ट्रिक्स हैं या जो भी चीजें हैं वो समझ आ जाए और हम लोग यहाँ पे आसानी से इसको कर लें। तो आ जाओ, अब हम यहाँ पे बात करेंगे। पेपर में इस पे एक से दो क्वेश्चंस बन सकते हैं क्योंकि पचास नंबर की आपकी सेक्शन है, तो इसके बाहर ये नहीं जाएगा, ठीक है, इसके बाहर ये नहीं जाएगा। थोड़ी सी और चीजें हैं जो मैं आपको इसमें ही सिखा दूंगा। सबसे पहले हम बात करेंगे सिक्किम की। सिक्किम की कैपिटल है गैंगटॉक की। मान लो आप लोग जा रहे हैं, आपको कोई एक गैंग दिख गया, आप उसको देख के सिक फील करोगे। नोट डाउन करते चलना, ये बहुत सिंपल ट्रिक्स हैं। यानी कि गैंगटॉक किसकी है? गैंगटॉक है आपकी सिक्किम की। मान लो आप घर से गए हो, आप लोग एक नई जगह पे गए हो, वहां पे आपको एक गैंग मिल गया है जिसको देख के आप लोग काफी सिक फील कर रहे हो, तो यानी कि सिक्किम की कैपिटल क्या है? सिक्किम की कैपिटल है आपकी गैंगटॉक। क्लियर है? नेक्स्ट पे आ जाओ, नेक्स्ट पे आ जाओ। यहाँ पे मेघालय क्या कैपिटल है? मैंने आपको पहले भी बताया है, शिलोंग। याद रखने का क्या है, देखो मेघालय का क्या है, मेगा, ठीक है, मेगा यानी कि मेगा मतलब कोई आपने सुना होगा मेगा इवेंट होने वाला है, बहुत बड़ा इवेंट होने वाला है। और यहाँ पे आप लोगों ने वर्ड सुना है लॉन्ग। आप लोग मेगा और लॉन्ग को याद रख सकते हो, मेगा इवेंट होने वाला है। मेगा को लॉन्ग से कनेक्ट करोगे तो स्ट्राइक करेगा पेपर में। मेघालय की कैपिटल है आपकी शिलोंग, ठीक है, यहां तक। नेक्स्ट पे आ जाओ। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं, यहां पे आप लोग देख रहे हैं अरुणाचल प्रदेश ईटानगर, लिख लेते हैं पहले अरुणाचल प्रदेश ईटानगर। अब यहाँ पे क्या है कैपिटल को याद करने की ट्रिक, एक अरुण नाम का लड़का है, वो हर एक इंसान को ईंट उठा के फेंकता है। जो भी अरुण हमारा लेक्चर देख रहा है उसके लिए पहले सॉरी, वो ये वो लड़का नहीं है, कोई और है। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर। अब अरुण नाम का लड़का हर एक को ईंट उठा के फेंकता है। सिंपल सी ट्रिक इसको याद रखने की आप लोग कर सकते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग यहाँ पे नागालैंड की बात करूं, कोहिमा। देखो नागालैंड को याद करने की दो ट्रिक्स हैं, मैं आपको यहाँ पे सबकी बता देता हूँ ताकि आप लोगों को याद रहे। नागालैंड की ट्रिक है दो। कोहिमा की अगर मैं बात करूं, कोहिमा को आप लोग कोहिनूर भी मान सकते हो पहली चीज, और आप लोग याद रख सकते हो यहाँ पे नाग, जो नाग है वो क्या है, कोहिनूर के ऊपर बैठा है। अब देखो यहाँ पे दो चीजें हैं, पहली चीज क्या है, नाग और कोहिनूर से यहाँ पे आप कंफ्यूज कर सकते हो मनी के साथ, कि मणिपुर की भी कोहिनूर हो सकता है, इसमें कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, इसीलिए मैं आपको बता सकता हूँ। देखो कोहिनूर की ट्रिक को आप छोड़ दो, आप याद रखो, मान लो आप लोग बचपन में आप लोगों ने कोई चीज देखी जिसको मान लो आप लोग घर पे आप लोगों ने कोई नाग देखा, आप घर पे अपनी मम्मा को बोलोगे या माँ को बोलोगे कोई है माँ, वहां कोई है माँ। नाग को देख के आप लोगों ने क्या बोला, वहां कोई है माँ, यानी कि कोही माँ। सिंपल ट्रिक है, पेपर में स्ट्राइक 110% करेगी अगर कंफ्यूजन हुआ, क्योंकि पेपर में क्या है आजकल वो चालाक हो चुके हैं एग्जामिनर, वो ये सेवन सिस्टर्स पे ही ज्यादातर घुमाते हैं, इसी को डाल देते हैं और इसी में पूछ लेते हैं बताओ क्या है। ऑप्शंस में भी आपको जैसे मान लो और नागालैंड की पूछ लिया, ऑप्शंस में कोहिमा, इम्फाल, दिसपुर, ईटानगर सब दे देंगे। नेक्स्ट पे आते हैं। अब देखो आप लोगों का होमवर्क क्या है। देखो हाँ एक और अब बात करेंगे यहाँ पे पहले त्रिपुरा की। देखो त्रिपुरा की क्या है कैपिटल, त्रिपुरा की कैपिटल है अगरतला। अब सिंपल ट्रिक, सबसे इजी ट्रिक मेरे को ये लगती है, आप लोगों को अगर कहीं पे ट्रिप पे जाना है तो आप अपने घर पे क्या करके जाएंगे, ताला लगा के। अगर ट्रिप पे जाना है तो घर पे ताला लगा के जाओ, यानी कि ट्रिप पे जाना है तो अगर ट्रिप पे जाना है तो अगर ताला लगा के जाओ। बहुत बेसिक, बहुत इजी ट्रिक है ये याद रखने की। अब जो रह गई हैं हमारी यहाँ पे, वो रह गई हैं तीन। मिजोरम, यहाँ पे मैं लिख देता हूं अगर आपको क्लियर नहीं दिख रहा, मिजोरम, मणिपुर और साथ में आ गई असम। अब देखो कई बार क्या होता है, कई बार दूसरों की ट्रिक से बेटर ट्रिक होती है अपनी। अब यहाँ पे मैं आप लोगों को दूंगा होमवर्क, आप लोग अपने क्रिएटिवनेस दिखाओ, आप लोग कमेंट में इन तीन की मेरे को ट्रिक बना के बताओ। असम की क्या है, असम की है दिसपुर। मणिपुर की क्या है, मणिपुर की है इम्फाल। और मिजोरम की क्या है, मिजोरम की है आपकी ऐजवाल।
तो सिंपल है, यहाँ पे आप लोगों को बताना है, आप लोगों को लिखना है। हाँ, मिजोरम की मैं आपको बता देता हूँ, बेसिक है, दोनों में जेड आता है सबसे पहली, बाकी आप कोई भी उठा लेना आपको स्ट्राइक कर जाएगा। मिजोरम में भी जेड आएगा, आइजवाल में भी जेड आएगा, बाकी किसी में जेड नहीं आता। यहाँ पे इन दो में जेड आता है, तो इनको याद करना बहुत ईजी है। मिजोरम और आइजवाल की अगर मैं बात करूं, मणिपुर और असम की आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना कि इसकी क्या ट्रिक हो सकती है। अपने एंड में हम लोगों ने यहाँ पे कर दिया, अभी लेक्चर खत्म नहीं हुआ, दो मिनट वेट करना। मैक्सिमम ट्रिक्स मैंने आपको सारी बता दी हैं, जल्दी से मैं आपको एंड में जाते थे जाते चार से पांच पूछूंगा। थोड़ा सा पॉइंट याद रखना। अब यहाँ पे क्या है, अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कितनी यूनियन टेरिटरीज ऐसी हैं जिनका खुद का लेजिस्लेचर है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आज की डेट में ये क्वेश्चन थोड़ा सा स्टेट एंड कैपिटल के टॉपिक से हट के पूछा गया तो ये इस तरीके से पूछा जाएगा। देखो टोटल क्या है, टोटल है हमारे पास आठ, लेकिन अगर एग्जामिनर ने पूछा इनमें से कितनी ऐसी हैं जिनका खुद का लेजिस्लेचर है, यानी कि लेजिस्लेचर क्या हुआ वो आप लोग, मैं आपको पॉलिटी की क्लास में बता दूंगा। फिलहाल के लिए याद रखना टोटल तीन है, तीन यूनियन टेरिटरीज है जिनका खुद का लेजिस्लेचर है। जैसे दिल्ली में आप लोग देखते हैं, पुडुचेरी में आप लोग देखते हैं, पहले इसे पौंडीचेरी कहा जाता था, ये भी पूछा जा सकता है कि पुडुचेरी का पुराना नाम क्या था। और तीसरी है यहाँ पे आपकी Jammu and Kashmir, most important. Jammu Kashmir recently add हुई है, इलेक्शन भी अभी हो जाएंगे, आप लोगों को लेजिस्लेचर भी समझ आ जाएगा। और यहाँ पे क्या है, आ, इन सबकी खुद की कैपिटल भी है, आ, ये तो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया। आप थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पे याद रखना, स्टेट और यूनियन टेरिटरीज में अगर पूछा जाए, the state has its own administrative units and their own elected government. आप लोगों ने देखा होगा यूपी की अगर मैं एग्जांपल दूं, अभी रिसेंटली इलेक्शन हुए हैं, पंजाब की अगर मैं बात करूं वहां पे भी इलेक्शन हुए हैं, इनकी खुद की इलेक्टेड गवर्नमेंट रहती है। लेकिन अगर मैं बात करूं यूनियन टेरिटरीज की, तो ये कॉन्स्टिट्यूएंट, कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स होती हैं which are controlled and administrated by the central government. अब आप लोगों ने देखा होगा दिल्ली की अगर मैं बात करूं, आपने देखा होगा दिल्ली में पुलिस किसके पास है, पुलिस वहां पे है। अगर हम बात करें जे एंड के की भी, जे एंड के में भी अभी के लिए सेंट्रली कंट्रोल्ड है, एलजी जो अपॉइंट होता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा आता है। यहाँ पे सब चीजें अपॉइंट कौन करता है, वो प्रेसिडेंट वगैरह, वो सब चीजें अलग है। एग्जीक्यूटिव हेड कौन होता है यहाँ पे, अब ये चीज याद रखना, स्टेट्स के एग्जीक्यूटिव हेड होते हैं गवर्नर। यहाँ पे इन दोनों के बीच में डिफरेंशिएट करने का आपको सबसे इंपॉर्टेंट इजी तरीका है जम्मू कश्मीर। जब जम्मू कश्मीर स्टेट थी, हमारे एग्जीक्यूटिव हेड कौन थे, हमारे हेड थे उस समय सत्यपाल मलिक, जो लास्ट गवर्नर थे जम्मू कश्मीर के। उसके बाद एलजी आ गए, ठीक है। यहाँ पे चीजें हैं, अगर पूछा जाए यूटी के एग्जीक्यूटिव हेड कौन होते हैं तो वो प्रेसिडेंट होते हैं। रिलेशनशिप क्या होता है इनके साथ, अगर मैं बात करूं सेंटर के साथ, ये वो फेडरल होता है, लेकिन यहाँ पे यूनिटरी होता है सेंटर के साथ, यानी कि all the powers rest in the heads of union. Administrated by CM, जो स्टेट की अगर बात करूं, जो लोग इलेक्ट करते हैं, जैसे यूपी में आपने देखा या फिर पंजाब में देखा, वैसे ही अगर हम बात करें यहाँ पे ये चीज याद रखना। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो पॉइंट है ये काफी इंपॉर्टेंट है।
जो यूनियन टेरिटरीज होती हैं उनके जो हेड होते हैं वो एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं जो अपॉइंट किए जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा, यानी कि प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं यहाँ पे, जैसे एलजी है इस समय जम्मू कश्मीर में भी या फिर दिल्ली में जो होते हैं सब जगह में। लेकिन यहाँ पे क्या है, दिल्ली, पुडुचेरी और जम्मू कश्मीर में ऐसा नहीं है। यहाँ पे आपने देखा इलेक्शंस होते हैं, दिल्ली में आम आदमी पार्टी है, जम्मू कश्मीर में भी इलेक्शंस कह रहे हैं कि जल्दी होंगे। यहाँ पे ये चीज़ों को छोड़ के इन तीन के अलावा बाकी पांच में जो है, जैसे लद्दाख की अगर मैं बात करूं, वहां पे जैसे आर के माथुर है इस समय गवर्नर एलजी, तो वो किसने अपॉइंट किए हैं, वो प्रेसिडेंट ने अपॉइंट किए हैं, तो उनके पास ही सारी पावर्स हैं, सब चीजें वहीं पे ही रहेंगी जो एडमिनिस्ट्रेशन चलती हैं। अब यहाँ की अगर हम बात करें, चीफ मिनिस्टर जो है वो रियल हेड होता है, वहीं यहाँ पे एलजी जो है वो रियल हेड होता है। अभी लेक्चर नहीं खत्म हुआ, थोड़ा सा वेट करना। ये जो लास्ट के पॉइंट्स है काफी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा करंट अफेयर्स का मैं यहाँ पे आपको ऐड कर देता हूँ। 26 जनवरी 2020 में क्या हुआ था, 26 जनवरी 2020 में आठ यूनियन टेरिटरीज जो थी इंडिया में थी, जो यूटी थी दमन दीव की और दादरा नगर हवेली की, इसे मर्ज कर दिया गया था एक सिंगल यूटी में। और 5 अगस्त को क्या हुआ था, 5 अगस्त को आप लोगों को पता है जम्मू कश्मीर में जो है 370 हटा था और इसको भी क्या बना दिया गया था, दो यूनियन टेरिटरीज में, ठीक है, जम्मू और लद्दाख, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। तो जो मर्जर हुआ था दमन दीव और दादरा नगर हवेली का, उसके बाद जो टोटल था वो वापस से आठ ही कहीं ना कहीं बन गया। जैसे मान लो पहले क्या थी, पहले थी हमारे पास टोटल यूटीज कितनी, पहले थी हमारे पास सात, ठीक है। आप लोगों को कंफ्यूजन क्या होती है, जे एंड के और लद्दाख बनी, यहां से टोटल आप लोग सोचते हो नौ बन गया होगा। ये क्वेश्चन केबीसी में भी पूछा गया था बच्चों का, आपको बता दूं ये क्वेश्चन केबीसी तक पहुंचा गया है। जम्मू कश्मीर लद्दाख आप लोग सोचते हैं नौ बनी, लेकिन इन नौ में जो पहले दो थी दमन एंड दीव और दादरा नगर हवेली, इसको एक कर दिया, यानी कि नाइन माइनस वन, यानी कि अगर दो थी इसको एक बना दिया तो ये वापस घूम फिर के क्या बन गई, आठ। तो आज की डेट में कितनी है, आज की डेट में आठ है, इससे ज्यादा आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। और एक और चीज, ये पेपर में अभी तक पूछा नहीं जाएगा लेकिन चांसेस है पूछा जाए। अगर मान लो आपसे पूछा जाए अगस्त, अगर करंट अफेयर्स की फॉर्म में पूछा जाए, अगस्त 2020 में आंध्र प्रदेश की लेजिस्लेटिव असेंबली ने एक डिक्लेरेशन, डिसेंट्रलाइजेशन जो है Andhra Pradesh decentralisation and inclusive development of all region act pass किया था, जिसके तहत इन्होंने क्या बना दिया था, विशाखापट्टनम को अपनी एग्जीक्यूटिव कैपिटल, अमरावती को बना दिया था यहाँ पे इन्होंने अपनी लेजिस्लेटिव कैपिटल, और कुरनूल को बना दिया था यहाँ पे जुडिशियल कैपिटल। अब ये भी आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है, इस पॉइंट को याद रखना। क्या बोला मैंने यहाँ पे, अगर पूछा जाएगा आपसे, अगर अब, अब ऐसे नहीं पूछा जाएगा, वैसे कैपिटल क्या है, वैसे कैपिटल अमरावती है, ठीक है। अगर पूछा जाए विशाखापट्टनम क्या कौन सी कैपिटल बनाई गई थी वहां पे, तो विशाखापट्टनम को बनाया गया था एग्जीक्यूटिव कैपिटल। अमरावती क्या थी, अमरावती आपको मैंने बता दिया क्या थी, लेजिस्लेटिव कैपिटल।
और जुडिशियल किसको बनाया गया था? कुरनूल को। तो ये तीनों चीजें याद रखना। और आपको अगर पूछा जाए पहली स्टेट इंडिया की कौन सी थी जो लिंग्विस्टिक बनी थी या जो लैंग्वेज के आधार पे बनाई गई थी, पहले क्या हुआ था, ये काफी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार डायरेक्ट एग्जाम में आता है। तो पहली स्टेट कौन सी थी? वो थी आंध्र प्रदेश, जो लैंग्वेज के बेसिस पे बनाई गई थी। पहले लैंग्वेज के बेसिस पे इनको एक ही जगह कनेक्ट कर दिया गया था, बट इन्होंने कहा बहुत प्रोटेस्ट हुआ था जब इनके जो प्रोटेस्ट, अब आपके लिए होमवर्क है, आपको बताना है कि किसने वो प्रोटेस्ट को लीड किया था जिस जिनकी देहांत के बाद प्रोटेस्ट और ज्यादा हुआ और इसको पहला एक लिंग्विस्टिक बेस्ड अगर हम बात करें स्टेट का दर्जा मिला। बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो ये आपको जितनी चीजें यहाँ पे कवर करनी थी, जो क्वेश्चंस बन सकते थे, हम लोगों ने यहाँ पे कर दिए हैं। आ, आपका जो होमवर्क है, मणिपुर और असम की ट्रिक आप लोगों को बतानी है। आप लोगों को ये दो बार अगर आप इसी पार्ट को सिर्फ जिसमें मैंने सारी कैपिटल्स को कवर करा है, आप लोग इसको देखोगे, आपके पेपर में दो क्वेश्चंस यहाँ से बनेंगे, आप दोनों के दोनों को आंसर कर लोगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दो इजाजत। हाँ, आपको मार्च के करंट अफेयर्स भी जल्दी मिल जाएंगे, थर्ड वीक और फोर्थ वीक के एक साथ। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर आपको ये चैनल पसंद आता है, इस वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। और आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया दो लाख सब्सक्राइबर करने के लिए। Thank you again, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए इजाजत दो, have a nice day, bye bye, take care.